नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल एग्जाम से सफलता तक 71 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का जो पहला प्रश्न है, जानते हो ये जो 10 प्रश्न होंगे तो आपके परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण हैं, आपकी परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण हैं। और हाँ, ये वीडियो रोक करके आप बनाइए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपने कितने प्रश्न 10 में कितने सही किए हैं। पहला प्रश्न देखिए आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, ज़रा पढ़िए। पहला प्रश्न है, एक कमरा पाँच मीटर लंबा और चार मीटर चौड़ा, तीन मीटर ऊंचा है। इसमें एक दरवाज़ा 2.5 मीटर और गुणे 1.2 मीटर तथा दो खिड़कियां जिनकी प्रत्येक की माप 1.5 मीटर गुणे 1.6 मीटर है लगी हुई हैं। कमरे की रंगाई करने का खर्च चार रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से क्या होगा। देखिए, एक ब्राह्म कमरा है, उसमें जो दरवाज़ा भी लगा है और दो खिड़कियां लगी हैं और हमें कमरे का जो है पेंट करवाना है, रंगाना है। एक कमरे की जो एक वर्ग की जो दर है वो चार रुपये है। कितनी भैया है? चार रुपये। तो खर्च बताता है। तो देखिए सबसे पहले भैया क्या करना है, देखिए ध्यान से देखिए, कमरे की जो लंबाई मापे हैं उनको लिखते हैं। लंबाई कितनी भैया है? पाँच मीटर। और चौड़ाई बाबू कितनी है इसकी? चौड़ाई कितनी है इसकी कमरे की? चार मीटर। और ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई तीन मीटर है। ये हुआ कमरे का माप, कमरे की जो मापे हैं। अब भैया एक बात बताओ, कमरे का क्षेत्रफल होता क्या है? ध्यान से देखिए, कमरे का जो क्षेत्रफल होता है बाबू वो तो होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई और गुणे ऊंचाई, ये इसका फार्मूला होता है। ठीक है, अब देखिए भैया, दो लंबाई पाँच, चौड़ाई चार और गुणे ऊंचाई तीन, तो तीन दूनी कितने हुए? छः, और पाँच चार नौ, नौ छाक चौवन वर्ग मीटर जो है ये भैया आपका कमरे का क्षेत्रफल हो गया। लेकिन भैया हमें कमरे की दीवारों पर क्षेत्रफल जो है, दीवारों का हमने निकाला है ना। अब देखिए इसमें दो खिड़कियां हैं, एक दरवाज़ा भी है, तो दरवाज़ा और खिड़कियां का अगर क्षेत्रफल निकाल के इससे माइनस कर देंगे और चार से गुणा कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए जो खिड़कियों की लंबाई रही है, जो खिड़कियों की लंबाई, खिड़कियों की माप, अब भैया खिड़कियों की माप, खिड़कियों की जो लंबाई है, वो कितनी है? एक पॉइंट पाँच मीटर और चौड़ाई कितनी है? एक पॉइंट छः मीटर। दो खिड़कियाँ। तो भाई लंबाई चौड़ाई है तो इनका क्षेत्रफल क्या होगा? आयताकार होगा। तो लंबाई गुणे चौड़ाई आयत का क्षेत्रफल होता है। तो एक पॉइंट पाँच गुणे एक पॉइंट छः, पंद्रह छक, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह करना पंद्रह और नौ, पंद्रह नौ चौबीस। भैया पंद्रह नौ कितना होता है? चौबीस। अब देखिए अब क्या करना है, दो स्थान बाद पॉइंट लगा देना है, दो स्थान बाद पॉइंट लगाना है। ये तो एक खिड़की का आया, अब इसको क्या करेंगे, दो से गुणा कर सकते हैं तो भैया दोनों खिड़कियों का क्षेत्रफल आपका आ जाएगा। चौबीस दूना अड़तालीस और एक जीरो, तो भैया ये आपका आ गया क्षेत्रफल चार पॉइंट आठ जीरो वर्ग मीटर। और भैया अब एक क्या करना है बाबू, दरवाजे की माप क्या है, जरा दरवाजे का भी क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। दरवाजे की माप है दो पॉइंट पाँच और गुणे एक पॉइंट दो मीटर, यानी दो पॉइंट पाँच गुणे एक पॉइंट दो मीटर है। जब आयताकार है तो वैसे भी इसका क्षेत्रफल वही होगा, पच्चीस दूना पचास और पच्चीस करना पच्चीस और पाँच तीस, तीन स्थान बाद पॉइंट, यानी तीन वर्ग मीटर। अब देखिए इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो चार पॉइंट आठ जीरो, तीन पॉइंट जीरो जीरो, तो सात पॉइंट आठ जीरो ये यहाँ पर जो है हमें पेंट नहीं करवानी है। तो भैया चौवन से चौवन से अगर हम सात पॉइंट आठ जीरो माइनस करेंगे जीरो दो, यहाँ पर कितना तेरह, तेरह से सात गए तो भैया तेरह नहीं, यहाँ पर हाँ तेरह, तेरह से सात गए तो कितना बचेगा बाबू, तेरह से सात गए कितना छः और यहाँ पर चार, तो छियालीस पॉइंट दो जीरो पर हमें पेंट करवानी है। कितने रुपए से करवानी है जरा ये बताएं, चार रुपए से करवानी है, चार रुपए प्रति वर्ग मीटर से। तो देखिए जीरो, चार दूनी आठ और चार छंग चौबीस के चार और चार चक्कू सोलह और दो अठारह, दो स्थान बाद पॉइंट। तो भैया एक सौ चौरासी रुपये अस्सी पैसे देने होंगे तब ये पूरी पेंट हो जाएगी। यही आपका आंसर है। ध्यान से देखिएगा तो आपकी एक बार में समझ में ना आए तो दोबारा देख लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दो देखिए, एक साड़ी उन्नीस सौ रुपये में बेची जाती है तो विक्रेता को पाँच प्रतिशत नुकसान होता है। पंद्रह प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए उसे उस साड़ी को किस मूल्य पर बेचना होगा। देखिए भाई उन्नीस सौ रुपये यानी एक हज़ार, एक हज़ार नौ, एक हज़ार नौ सौ में बाबू वो बेचता है तो उसे पाँच प्रतिशत का नुकसान हो जाता है। कितना नुकसान होता है? पाँच प्रतिशत का। तो भैया एक बात बताओ, तो हमें सौ प्रतिशत की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक है, सौ प्रतिशत की।
बटे में पाँच पंचानवे। अब हमें बेचना है पंद्रह प्रतिशत लाभ, यानी सौ से पंद्रह ज़्यादा एक सौ पंद्रह पर। देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, उन्नीस से कम उन्नीस और उन्नीस पंचे पंचानवे, पाँच दूनी दस, पाँच जीरो जीरो, बीस गुणे एक सौ पंद्रह, ठीक है, जीरो दो पंचे दस, दो एक अन्ना दो एक तीन और दो एक अन्ना दो, दो एक अन्ना दो। तो भैया ये तेईस सौ रुपये की आपकी साड़ी पड़ेगी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर तीन देखिए, एक थोक व्यापारी पाँच प्रतिशत लाभ पर खुदरा व्यापारी को एक जैकेट बेचता है और खुदरा व्यापारी दस प्रतिशत लाभ पर ग्राहक को इसे बेचता है। यदि ग्राहक चार हज़ार एक सौ अट्ठावन रुपये का भुगतान करता है तो थोक व्यापारी का लागत मूल्य क्या है? यानी जो एक व्यापारी है वो थोक वाले को दे देता है, थोक वाले को देता है कितने लाभ पर भैया? पाँच प्रतिशत लाभ पर। खुदरा मतलब फुटकर वाला, जो फुटकर में बेचते हैं उसको देता है पाँच प्रतिशत लाभ पर, और वो जानते हो उसे दे देता है कौन? जो ग्राहक आता है दस प्रतिशत लाभ पर। तो कहता है कि भैया बताओ, वो जो व्यापारी था, जो व्यापारी रहा था थोक वाला, उसे कितने का पड़ा? लेकिन ग्राहक का हमें पता है ये चार हज़ार एक सौ, चार हज़ार एक सौ अट्ठावन रुपये में उसने ख़रीदा था। देखते हैं, देखिए सभी ने लाभ लिया है, चार हज़ार एक सौ अट्ठावन रुपये पर सभी ने लाभ लिया है। तो देखिए इसने लाभ लिया कितना भैया? एक सौ पाँच परसेंट, यानी पाँच प्रतिशत लिया ना, हमें सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है। फिर इसी पर इसने दस प्रतिशत की, दस प्रतिशत का फिर इसने ले लिया कितना भैया? एक सौ, सौ बटे एक सौ दस, दस प्रतिशत का लाभ लिया। अब देखिए उल्टा चलना ना, तभी ये नीचे हैं। अब क्या करते हैं, इसको काट सकते हैं, ठीक है। पाँच दूनी दस, पाँच कन्ना पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच कम पाँच, ज़्यादा बेटर रहेगा। ग्यारह कम ग्यारह, ठीक है, ग्यारह कम ग्यारह, अट्ठाईस हुए ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, कितने बच्चे यहाँ पर? ग्यारह छक्का छाछठ, सात से काटे सात कम सात, सात कम सात, पाँच बचे सात अट्ठे छप्पन, तो अट्ठारह गुणे दो गुणे सौ, अट्ठारह दूनी छत्तीस और दो जीरो, यानी तीन हज़ार छः सौ का जो है वो थोक व्यापारी पा रहा था। तो भैया ऑप्शन नंबर आपका जो है डी बिल्कुल सही आंसर होगा।
प्रश्न नंबर नेक्स्ट देखिए, एक संख्या में चौरासी की वृद्धि की जाती है तो वह संख्या 107 प्रतिशत हो जाती है, तो वह संख्या क्या है? भैया एक बात बताओ, संख्या को आप मान लीजिए x, ठीक है, x मान लेते हैं। अब इसमें क्या किया, वृद्धि का मतलब होता है जोड़, तो भैया यही संख्या जो है 107 प्रतिशत हो जाती है बटे में 100, ठीक है। अब क्या करेंगे, x माइनस गुणा करेंगे तो 107 एक्स होगा और बटे 100, ये उधर जाएगा चौरासी तो काहे का होगा, माइनस का। अब भैया देखिए 100 एक्स ये हो जाएगा माइनस एक सौ सात एक्स और बटे 100 बराबर माइनस चौरासी। कितना बचा यहाँ पर, सात एक्स का है के माइनस के माइनस चौरासी और ये गुणे सौ, ठीक है, ये गुणे भैया सौ, माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस हो गया, कैंसिल कर दीजिए, बारह सत्ती चौरासी, तो वह संख्या जानते हो बारह सौ रही होगी, वह संख्या बारह सौ रही होगी। ऑप्शन नंबर आपका कौन सही इसमें होगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। देखिए प्रश्न नंबर जो है आपका नेक्स्ट देखिए, किसी संख्या का बत्तीस प्रतिशत उसी संख्या के सत्रह प्रतिशत से बीस अधिक है तो मान बताइए। किसी संख्या, संख्या हमने मान लिया इक्कीस एक्स और इसी का बत्तीस प्रतिशत, इसी का बत्तीस प्रतिशत किससे अधिक है, सत्रह प्रतिशत से भैया, सत्रह प्रतिशत से एक सौ बीस अधिक है, ठीक है, एक सौ बीस अधिक है। पक्षांतर करिए किसका, एक्स के एक्स गुणे, ठीक है। अब देखिए बत्तीस एक्स प्रतिशत ये हो गया और माइनस सत्रह, माइनस सत्रह एक्स प्रतिशत बराबर एक सौ बीस, बराबर एक सौ बीस। बारह से सात जाएंगे कितना बचेगा पाँच, और यहाँ पर, यहाँ पर कितना बचा दो, दो से एक गया कितना बचा एक, एक्स प्रतिशत बराबर एक सौ बीस। प्रतिशत हटाइए तो पंद्रह गुणे एक्स बटे सौ बराबर एक सौ बीस। अब भैया x बराबर एक सौ बीस गुणे सौ और बटे पंद्रह, पंद्रह अठी एक सौ बीस, एक्स बराबर आठ सौ, एक्स बराबर आठ सौ। तो भैया वह संख्या जानते हो आपका आठ सौ होगी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर छः देखिए, प्रश्न नंबर छः कहता है कि पहली नौ विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। पहली नौ विषम संख्याओं का औसत क्या होगा? भैया विषम संख्याएं जानते हो किसे कहते हैं, जो दो से ना कटें। तो पहली संख्या विषम कौन सी होगी, सबसे छोटी संख्या विषम कौन सी होगी? एक। फिर दूसरी दूसरी कौन सी होगी? तीन। फिर पाँच, फिर सात, फिर फिर भैया कौन सी होगी? नौ। इसी प्रकार से संख्याएं होंगी। फिर इनका योग करिए और नौ से भाग करिए। नहीं, ऐसा नहीं करना है। एक फार्मूला होता है, अगर विषम बूझे तो जितना पूछे वही उसका जो है औसत होता है। नौ पूछा है तो नौ, लेकिन लगातार क्रम होना चाहिए। तो आपका जो आंसर नंबर है वो ए बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर आठ देखिए, बीस और पचास के बीच सभी अभाज्य अंश, सभी अभाज्य संख्याओं का औसत का पता लगाइए। तो भैया बीस के बाद अभाज्य संख्या कौन सी आती है? तेईस और प्लस उनतीस प्लस इकतीस और प्लस सैंतीस और प्लस इकतालीस प्लस सैंतालीस तैंतालीस, तैंतालीस हो गई, प्लस सैंतालीस और बटे और बटे सात। औसत बराबर होता है, औसत बराबर आंकड़ों का योगफल और बटे आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों की संख्या, ये फार्मूला होता है। तो भैया आंकड़ों का जो योगफल है वो हमने पहले से कर रखा है, आपका समय बर्बाद ना हो। दो सौ इक्यावन बटे सात, ठीक है, बटे सात, तो सात तिया इक्कीस और सात पचे पैंतीस, सात अठे छप्पन, सात पचे पैंतीस, सात सती उनचास, यानी पैंतीस पॉइंट आठ पाँच सात होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर आठ देखिए, एक रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलते हुए एक निश्चित दूरी को छः घंटे में तय करती है। यदि वही दूरी आठ घंटे में तय करनी हो तो रेलगाड़ी की गति किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगी? देखिए जो चाल है वो चाल भैया आपको दी दे रखी है इसमें बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और समय दे रखा है, समय दे रखा है छः घंटा, ऐसे समझिए छः घंटा। अब दूरी अगर हमें पता चल जाए तो चाल का हम पता लगा सकते हैं। दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय, यही तो होता है। तो बहत्तर गुणे छः, छः दूनी बारह, छः सत्ते बयालीस और एक तैंतालीस, छः दूनी बारह, छः सत्ते बयालीस, एक तैंतालीस, यानी चार सौ बत्तीस किलोमीटर की दूरी हुई। अब यही समय कहता है अगर आठ घंटे में, आठ घंटे में चलना हो चलना हो बाबू तो चाल क्या होगी? क्या होगी? चाल। तो भैया चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय, दूरी बटे समय। तो 432 बटे आठ, तो आठ पंचे चालीस, आठ पंचे चालीस, ठीक है, आठ पंचे चालीस, चार आठ चक्कू बत्तीस, यानी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर नौ देखिए, एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक प्लेटफार्म को 40 सेकंड में पार कर लेती है। यदि रेलगाड़ी की लंबाई 150 मीटर है तो प्लेटफार्म की लंबाई क्या है? देखो एक बात बताओ, गाड़ी कुछ इस प्रकार से रही होगी और प्लेटफार्म भी इस प्रकार से रहा होगा। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी पार होगी तभी तो आप बताएंगे। गाड़ी की दूरी दे रखी है कितनी? 150 मीटर। कितनी दे रखी है? 150 मीटर। तो हमने मान लिया इसको x। अब बताओ यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई? 150 प्लस एक्स मीटर। समय बराबर होता क्या है? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, ठीक है, दूरी बटे चाल। अब ध्यान से देखना, 40 सेकंड में ये पार कर जाती है, किसको? 150 प्लस एक्स को। कौन सी चाल में? कौन सी चाल में? चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। अब चौवन को जो है आप सेकंड में लाएंगे ना, क्योंकि सब मीटर में है समय, समय भी सेकंड में है, तो अठारह तिया चौवन, तीन पच्चे पंद्रह मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ पर हमने लिख दिया पंद्रह, पंद्रह चक्कू साठ और ये जीरो और ये साठ वाला जीरो, तो 150 प्लस एक्स रेखी समीकरण बना बाबू। तो भैया 150 जब माइनस होंगे 600 से तो 450 बचेगा। तो जो प्लेटफार्म की लंबाई होगी वो 450 मीटर रही होगी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर 10 देखिए, एक राशि ने 4 साल में 6.25 प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से 3200 रुपये का साधारण ब्याज प्राप्त किया, तो भैया राशि कितनी होगी? यानी धन पूछ रहा है। देखिए ब्याज दे रखा है कितना? 3200 रुपये और समय दे रखा है 4 वर्ष।
और दर आर यानी दर दे रखी है छः पॉइंट दो पाँच प्रतिशत वार्षिक। क्या है? वार्षिक। धन पूछ रहा है, धन यानी देखिए इसको कहते हैं एन, इसको कहते हैं आर और इसको कहते हैं पी। तो हमें पी निकालना है। तो भैया मूलधन बराबर क्या होता है? ब्याज गुणे सौ और बटे दर गुणे समय। ठीक है, ब्याज है तीन हजार दो सौ और गुणे सौ बटे छः पॉइंट दो पाँच गुणे चार। देखिए दो पॉइंट के बाद स्थान बाद पॉइंट लगा है, दो जीरो यहाँ बढ़ा सकते हैं। ठीक है, बहुत बच्चे कहेंगे सौ कहाँ से आया, <laughs> तो ये दो जीरो बढ़ाया, एक का कोई मतलब नहीं रहता है। पच्चीस पंच पच्चीस पच्चीस हम छः सौ पच्चीस, तो पच्चीस चक्कू सौ, पच्चीस चक्कू सौ, चार से चार कैंसिल, पच्चीस चक्कू सौ, चार जीरो जीरो, चार जीरो जीरो, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तो बारह हजार आठ सौ रुपये, बारह हजार आठ सौ रुपये ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर करिए और इसी प्रकार से आपके लिए जो है बहुत कम दिन बचे हैं। आज आपकी सत्रह तारीख हो चुकी है और तीस अप्रैल को आपका पेपर है, यानी आपके पास सिर्फ बारह दिन बचे हैं। उस दिन तो पेपर देने आपको जाना ही है। तो अगर हम बीस प्रैक्टिस सेट बना सकते हैं, बारह प्रैक्टिस सेट बना देंगे तो शायद हो सकता है आपका 99% फंस सकता है, इस बात का दावा रहा। लेकिन वीडियो देख करके शेयर जरूर करिए। अगर नए व्यूअर्स हैं तो सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।